रोटी, कपड़ा और मकान सभी को चाहिए और सब लोग जितने मनुष्य हैं अपना जीवन कंफर्ट में जीना चाहते हैं। ज़रूरी नहीं कि बहुत लग्जरी हो, लेकिन मानव जीवन के लिए उपयोगी जो वस्तुएँ हैं, वस्तु, वस्तुएँ जो ज़रूरी है जीवन में, जिन्हें हम अत्यावश्यक श्रेणी में रखते हैं, वो कम से कम मिले और उसकी सप्लाई नियमित रहे। धन हमारे पास उतना हो कि हम, हमारा परिवार अच्छे से खा पी ले, रह ले और हमारे घर में जो साधु आए, जो मेहमान आए, उसे भी यथा योग्य उसकी सेवा पूर्ति की जाए। तो अब बहुत बेसिक नेसेसिटी की आज हम बात करेंगे। विषय वस्तु है हमारे इस एपिसोड की, जो आप देख रहे हैं Palm Blog आप ही के अपने चैनल पर। और इस चैनल का मेन उद्देश्य है जीवन ज्योतिष और अध्यात्म को मंथन करके अमृत की प्रस्तुति कराना। भारत में 100 करोड़ से ज़्यादा लोग रहते हैं और दो ही अगर हम चिन्ह बोलें, दो दो चिन्ह मैं आज आपसे बात करूंगा और बहुत बेसिक चिन्ह है, वही पूरे नहीं बने होते हमारे पास। जबकि हमारे देश में लक्ष्मी माता को हम लोग पूजा करते हैं। तो 100 करोड़ से ज़्यादा भारतीय ये दो चिन्हों से मोहताज हैं और इसलिए उनका जीवन कठिन है। तो क्या चिन्ह है? क्या हमको जीवन में रोटी कपड़ा मकान एक निश्चित वाजिब तादाद में मिल पाएगा? दूसरा, क्या वो नियमित रह पाएगा? आज हम इसी पे चर्चा करेंगे। और ऐसे ही ये दो चिन्ह नहीं हैं तो जीवन बहुत कठिन हो जाएगा, जीवन में श्रम बढ़ जाएगा। श्रम, अत्यधिक श्रम दंड की भांति माना गया है ज्योतिष में। और श्रम में अगर कोई व्यक्ति है तो उसे कर्म की ओर अग्रसर होना चाहिए और फिर उसको कर्म काट कर मोक्ष मुक्ति की ओर अग्रसर होना चाहिए। दो चीज़ों, रोटी कपड़ा और मकान, इसका मिलना और नियमित होना क्या हमारे हाथ में होगा? यंगस्टर्स की भाषा में अगर कहें तो पानी, पेट्रोल, पदार्थ, वो लोग कुछ इसी तरह बात करते हैं, पानी, पेट्रोल और पदार्थ, ये अच्छी तादाद में होना चाहिए। अच्छी तादाद में ना हो, वाजिब तादाद में हो। आज हम मित्रों दो साइन की बात करेंगे। देखिए, हमारे पास में इतनी संपत्ति तो हो कि हम अपना पेट भर लें, परिवार का भरण पोषण कर लें, भविष्य की कुछ योजनाएं बना लें, ताकि रिटायरमेंट के बाद भी हमारा जीवन एक अच्छी गति को, गति से बरकरार रहे। ये होते हैं हमारे शनि के पर्वत, हमारी सारी संपत्ति को कंट्रोल करते हैं। हथेली में कहाँ बैठते हैं? मध्यमा के नीचे।
शनि हमारी संपत्ति के मालिक हैं। आप जिस भी भगवान की पूजा करते हैं, जब वो आपको लाभ देंगे तो शनि भगवान के रास्ते ही आप तक धन पहुंचेगा। ओम शम शनिश्चराय नमः। यहाँ पे शनि भगवान ये यहाँ इस पर्वत पे बैठते हैं तो कैसा पर्वत हो? पर्वत पे कट पिट ना हो, पर्वत साफ़ सुथरा बना हो, औसत हो। औसत से अच्छा हो तो और भी अच्छा है, लेकिन एक औसत का बना हो। दबे हुए अगर शनि है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। दबे हुए शनि अगर हैं तो वो आपसे मेहनत कराएँगे, आपको नई चीज़ देंगे, कला देंगे आपको। बीच में से यहाँ दबे हुए हैं तो आपको कला देंगे और उस कला से आप और फलोगे फूलोगे तो वो कला आपकी संपत्ति रहेगी हमेशा। तो दबे हुए शनि से ऐसी कोई प्रॉब्लम खास नहीं होती है जीवन पे। आज हम बात कर रहे हैं मित्रों, रोटी कपड़ा मकान या और यंगस्टर्स की भाषा में कहें तो पानी पेट्रोल पदार्थ। शनि पर्वत पे पहला चिन्ह, कम से कम एक खड़ी रेखा हो, एक खड़ी रेखा हो, एक होनी चाहिए शनि पर्वत पे, भले ही वो छोटी हो, भले ही वो लंबी हो, फिर और दूसरी डिज़ाइन में भी हो, वाई शेप में बनी हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक हो। और अगर दो होती है तो बहुत अच्छी बात है, जैसे इस हथेली में दो है तो अगर दो रेखा है शनि के पर्वत पे तो ये बहुत अच्छा है। अगर एक भी रेखा नहीं है मान लीजिए शनि के पर्वत पे, तो पचास साल के बाद, पचपन साल के बाद व्यक्ति भीख माँगता है। तो आपकी कोशिश हमेशा होनी चाहिए कि शनि पर्वत पे एक रेखा हो हो हो, पहला चिन्ह। और यही हमारी लक है, यही हमारी संपत्ति है, यही हमारी नौकरी है, यही हमारे, हमारा घर, हमारे परिवार, हमारे लोग, आप उनकी जितनी भी वैल्यू लगा सकते हैं, क्या क्या वो आपके लिए कितना, कितनी क्षमताएँ रखते हैं, कितना आदर रखते हैं आपके लिए। तो ये सारी संपत्तियाँ जो है, दिव्य संपत्तियाँ, ये सब शनि के पर्वत से डिसाइड होती है। तो एक लाइन होना चाहिए, नहीं तो व्यक्ति दर दर की ठोकर खाता है, पहला चिन्ह। और दूसरा, अगर एक बड़ी भाग्य रेखा हो जाए, अब ये रेखा क्या होती है, ये भी लक लाइन होती है, लेकिन हम इसे सपोर्टिंग लक लाइन कहते हैं। मेन लक लाइन क्या होती है, जो शनि पर्वत पे मैंने आपसे बनाई, यही हमारी मेन लक लाइन है, यही हमारी फैमिली फैमिली लाइन भी है। दाम्पत्य से सुख ये यही देगी, अगर ये गायब हो गई तो फिर पत्नी भी, पत्नी से भी प्रॉब्लम हो जाएगी, जातिका है तो वो हस्बैंड से भी प्रॉब्लम हो जाएगी। शनि का पर्वत एक लाइन होना चाहिए, पहला चिन्ह। तो ये ये यहाँ से जो नीचे से निकलती है, या वो चंद्र, ये चंद्र का वर, चंद्र के पर्वत से कोई लाइन निकल के वहाँ पहुँचाए, इसे भी हम लक लाइन कहते हैं, लेकिन मित्रों ये सहायक लक लाइन होती है। और एक लक लाइन या केतु के पर्वत से भी निकल सकती है, और शुक्र के पर्वत से भी निकल सकती है। अगर शुक्र के पर्वत से निकल जाती है तब तो कहना ही क्या, व्यक्ति घर से ही धनवान होता है। तो ऐसे व्यक्ति के पास में ज़्यादा पैसे का कोई उतना वो टेंशन नहीं होता है। लेकिन एक, एक लक लाइन होना चाहिए, केतु के पर्वत से निकले या चंद्र के पर्वत से निकले। एक बार और इसको नई पिक्चर पे समझते हैं। तो पहला चिन्ह हुआ कि एक, एक लक लाइन खड़ी होना ही चाहिए, और दूसरा चिन्ह हुआ कि अगर आपकी सहायक लक लाइन चंद्रमा पे से निकल जाए, जैसे इस हाथ में केतु पे से निकली हुई है या शुक्र पे से निकल जाए, व्यक्ति लक, ये लाइन क्या दिखाती है? ये लाइन आपके कर्मों को काट देती है, आप शॉर्टकट में आगे बढ़ जाते हैं। जैसे मैनेजर बनने के लिए मान लीजिए पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए किसी कंपनी में, आप दो साल में बन जाते हैं। आपने कर्मों को काट लिया, आपने तीन साल के कर्मों को काट लिया। मैं काम चोरी की बात नहीं कर रहा हूँ, कर्मों को काटने की बात कर रहा हूँ। आप कोई जाते हैं बाज़ार से वस्तु लेने के लिए और लेकर आते हैं, आपको चालीस मिनट लगता है, लेकिन आपने दुकान वाले को फ़ोन कर दिया और अपना सामान मंगा लिया, तो आपने अपने वो चालीस मिनट बचा लिए और दस सेकंड में आपने उससे ऑर्डर करवा लिया, तो आपने अपने कर्म काट लिए। ये मैं बात कर रहा हूँ, तो लाइफ ईजी हो जाती है। लक लाइन हो तो लाइफ ईजी हो जाती है। चंद्रमा पे से निकल जाए अच्छा, केतु पे से निकल जाए और शुक्र पर्वत से निकल जाए तो बहुत ही अच्छा। ये शुक्र का पर्वत है। ये हुआ दूसरा साइन, ये होना चाहिए, बस दो साइन होना चाहिए। और सौ करोड़ से ज़्यादा जो भारतीय हैं उनके हाथ में यही साइन नहीं है। ना तो एक खड़ी रेखा होती है, अगर होती भी है तो कट पिट जाती है या शनि वक्री हो जाती है, वो एक अलग विषय है। और दूसरी एक लक लाइन जो नीचे से निकल कर या चंद्र पे से निकले या केतु पे से निकले या शुक्र पे से निकले, एक लक लाइन होना चाहिए। ये दो चिन्ह होना चाहिए तो व्यक्ति को पानी, पेट्रोल, पदार्थ, रोटी, कपड़ा, मकान लाइफ में मिलेगा, स्टेबल रहेगा। टेंशन अपनी जगह होती है, जिसे हम मिडिल क्लास के लोग जो कहते हैं अपर मिडिल क्लास, वो भी चिंतित रहते हैं। ये सब इसी श्रेणी में आ गए। और यदि आपका जो व्यापारिक लाइन है, अगर बुध लाइन भी बनी है, इसी से एडिशनल एक जानकारी मैं दे दूं आपको। हमने आज केवल दो चिन्हों को जानना था, वो जान लिया। अगर बुध की रेखा भी बनी है तो आपका मनी ट्रायंगल भी बन जाता है। तो मनी ट्रायंगल जब कंप्लीट हो जाता है तो वो आपका स्टोरेज भी दिखाने लगता है मनी का। मनी का स्टोरेज दिखाने लगता है कि आपके पास में एक स्टोरेज के रूप में भी धन पड़ा हुआ है, जो आगे आपकी भविष्य की योजनाओं में आगे आपको बहुत सहायता करेगा। तो अगर ये अच्छा, ये जो हमारी जो फेट की लाइन बनेगी, ये सहायक लक लाइन जो बनेगी, उसी जो हमारी सहायक लक लाइन बनेगी उसी से बेस लाइन निकल कर ये ट्रायंगल का फॉर्मेशन होता है। तो ये ट्रायंगल का फॉर्मेशन स्टोरेज मनी दिखाने लगता है। स्टोरेज होगा तो रोटी कपड़ा मकान भी बनेगा और पानी पेट्रोल पदार्थ भी मिलेगा। तो आज का जो हमारा खास दो चिन्ह जो हमने पहचाने वो है शनि पर्वत पे एक रेखा हो और एक लक लाइन सहायक नीचे से पहुंच जाए शनि के पर्वत तक। ये दो लाइन आप लोग अपने मित्रों हाथों में भी देखिए। जातिकाएँ बायां, जातक राइट। जातिकाएँ अगर प्रोफेशनल है तो संपत्ति और ग्रोथ के लिए राइट ही देखिए। दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी मित्रों। दो चिन्ह हम 100 करोड़ भारतीयों में नहीं मिलते। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब करते जाना मित्रों। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।